नमस्क्राइब दो तो मेरा नाम है राउ जोहान और आप देखर राउ टैक्सपोर्ट 29 तो आज जैसे कि मैं आपको बताने वारा हूँ कुछ फोन्स की लिस्ट जो हाली में अभी आने वारे कुछ दिनों में Android Oreo रिसीव कर सकते हैं जैसे कि Android Oreo हमें पता चला है जली हो चुका है 8.0 जो कि हमारा Android Oreo ने बर्दन में के साथ आ चुका है तो हमेशी कि हम आपको बताने वाले हैं कि कुछ मेजर फोन्स जो कुछ जियों में Android Oreo रिसीव करने वाले माफी चाहता हूँ मैं भी उन फोन्स के वाले में नहीं जानता मैंने भी आपने फोन पर लिस्ट पढ़ी है तो मैं आपसे सारी फोन के लिस्ट शेयर करने वाला हू और नेक्सस 6P और नेक्सस प्लियर जाते कि गूगल के यह सब डिपाइजिस आने वाले को जिनों में Android Oreo को अपडेट देने वाले हैं जाते कि Android Oreo अपडेट इसमें मिल जाएगा जो कि Android 8.0 इसमें मिल जाएगा अला हम बात करें Samsung के डिवाइसिस की तो Samsung में Galaxy S8, Galaxy S8+, Galaxy S7, Galaxy S7 Edge, Galaxy Note 7 Fan Edition, Galaxy A7 2017 version, Galaxy A5 2017 version, Galaxy A3 2017 version, Galaxy J7 2017 version, J7 Prime 2017 version, Galaxy J5 2017 version, Galaxy Tab S3 और Galaxy C9 Pro जो कि जैसे कि मैंने भी आपको Samsung के कुछ फोन के लिस्ट बताई हैं ये सब Samsung के फोन आने वाले कुछ जिनों में 9 Android Oreo Receive करेंगे जो कि मैं अब नाम बात करते हैं HTC तो आने वाले कुछ जिनों में ये HTC के फोन Android Oreo को आपडेट करेंगे HTC U11, HTC U Ultra, HTC U Gray, HTC 10 और HTC 10 Evo तो ये जो मैं आपको लिस्ट बतारा हूँ है ये final list निकल चुकी है जैसे कि इन फोन का Android Oreo रिलीज होना पक्का हो चुबाया जैसे कि मैं तो आपको लिस्ट ये major list बतारा हूँ तो ये कुछ ही फोन से ऐसा नहीं है कि सारे फोन से में given है तो अब हम बात करेंगे तो OnePlus की तो OnePlus 5, OnePlus 3D और OnePlus 3 आने वाले कुछ दिनों में ये फोन भी Android Oreo को अपडेट करेंगे और Motorola के अगर हम बात करें तो Motorola Z2 तो रावन 17 बर्दन Moto Z2 Play, Moto Z Play, Moto Z Force, Moto Z और Moto G5 Plus और Moto G5 ये सब Motorola के वो फोन तो Android Oreo अपडेट करने वाले है अब Nokia के अगर हम बात करें तो Nokia 1, Nokia 6, Nokia 5, Nokia 3 ये सब Nokia के फोन अभी Android Oreo में चेंज होंगे और Xiaomi के अगर हम बात करें तो Xiaomi में हमारे आता है Mi Max 2, Mi Max, Mi 5X, Mi 5C और Redmi Note 5A जो कि उस दिनों में Android Oreo रिसीप करने वाले हैं और LG की बात करें तो LG G6, G5, V20, Q8 और Q6 Q6 तो भी कुछ है दिनों पहले हाली में लॉंच होआ होता है अगर आपने देखा हो तो उसके बात अगर हम बात करें असूस की तो इसमें आता है Zenfone 4, Zenfone 4 Max, Zenfone 4 Max Pro, Zenfone 4 Selfie, Zenfone 4 Selfie Pro और Zenfone Pro, Zenfone Go, Zenfone Lite, Zenfone 3S Max, Zenfone AR, Zenfone 3 Zoom, Zenfone 3 Max, Zenfone 3 Deluxe 5.5, Zenfone 3 और Zenfone 3 Ultra जैसे कि यह सब आने वाले असूस के फोन जो की Android और देशीब करेंगे उसके बाद अगर हम बात करें सोनी की तो सोनी के XZ, Premium, XZ, XA, XA, XA Ultra, XZS, X Performance और L1 यह सब सोनी के फोन आने वाले कुछ जिनों में Android और अपडेट हो जाएंगे और अगर हम बात करें यू कंपणी की जो की वाई यू एक इंडियन कंपणी है उसकी अगर हम बात करें तो इसमें हमें हमको मिलते है यूनिक्यू 2, यूरेका ब्लेक, यूरेका 5, यूरेका नोट और यूनिकॉन यह सब फोन में हमें Android Oreo मिल जाएगा और वीवो में जैसे की सिर्फ दो फोन में भी तरह Android Oreo की न्यूज दी हुई है X9 Plus और X9 अभी तक पता चलाएं कि वीवो के सिर्फ ये दो फोन Android Oreo में अपडेट होंगे ओपो की बात करें तो ओपो में F3 Plus, R11 और R11 Plus Android Oreo में अपडेट होंगे बात करें अगर हम हुवाई की तो Honor 8 Pro, P10 Plus, P10, P10 Lite, Honor Mate 8 और P8 Lite जैसे की ये सब फोन अपडेट रिसीप परेंगे और Mate 9 भी है और स्मार्टन कंपनी की बात करें तो जैसे की अभी स्मार्टन कंपनी ने के सार्टी फोन निकाला था कंपनी के दावा किया है, SRT Phone और P Phone ये दोनों ही फोन Android Oreo में अपडेट होंगे तो दोस्तों ये सब फोन जो मैं आपको बताया है, इस सब कुल जिनों में Android Oreo रिसीव करेंगे ये सब लिस्त थी अगर आप अब यह तक हमारे यूटूब चैनल को सब्स्क्राइब कर दें और अगर तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमिंट कर दें